शिक्षक भर्ती से बीएड बाहर और परीक्षा रद्द मीटिंग के संबंध में पूरी ऑफिशियल अपडेट हमारे पास आ चुकी है। सब कुछ यहां पर विस्तार से आपको बताने वाले हैं, आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखते रहिएगा। और आज ऑफर भी चल रहा है, अगर आप लेना चाहते हैं हमारा S C E R T e books जो तेईस या चौबीस बुक्स का कंप्लीट पी डी एफ है मात्र दो सौ पेज का, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हैं। हालांकि आप आगे में डेमो वीडियो देख लीजिए उसका, अभी उसमें एक सौ निन्यानवे का प्लान आपको बताया जाएगा, लेकिन अगर आप मुझे जो है व्हाट्सएप करेंगे तो आज रात बारह बजे तक आपको डबल नाइन में वही सेम बुक्स मिल जाएंगी। पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए, फिर आगे हम इस वीडियो पर काम। अगर आप बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी को पता है आपके सिलेबस में bpsc एससीईआरटी पूछेगा और अभी इतना समय आपके पास नहीं है कि एससीईआरटी की बुक्स आप अच्छी तरीके से पढ़ पाएं। हमने तेईस किताबों का एससीईआरटी का जो निचोड़ पीडीएफ है वो सिंगल फाइल यानी कंप्लीट ई बुक में यहाँ पर तैयार कर दिया है, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कितने कायदे से हमने जो है यहाँ पर तैयार किया है। ये मात्र दो सौ समथिंग पेज का है। आप अगर इसे आठ घंटे या दस घंटे दे करके एक बार पढ़ लेते हैं और फिर दोबारा आठ या दस घंटे दे करके एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप पचहत्तर प्लस अपने एग्जाम में जरूर ले आएंगे अगर ईमानदारी के साथ आप पढ़ाई करेंगे तो। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, सब कुछ मैंने विधिवत यहाँ पर रखा हुआ है, सारे नोट्स आपको कंप्लीट मिलने वाले हैं। तो ये नोट्स कैसे ले सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करिएगा, जहां पर लिंक दिया गया है, साथ साथ कमेंट बॉक्स को चेक करिएगा, वहां पर ऑनलाइन बाई करने का लिंक दिया गया है, आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तुरंत पीडीएफ आपको वहां पर लिंक के द्वारा मिल जाएगी जैसे आप ऑनलाइन खरीदेंगे। या फिर आप मुझे इस नंबर चौरानवे पचपन अट्ठाईस सत्ताईस तिरानवे पर भी व्हाट्सअप करके जो है इस पीडीएफ को ले सकते हैं। मात्र वन डबल नाइन इसका प्राइस रखा गया है और ये काफ़ी मेहनत करनी पड़ी हमें, इसके बाद टाइप करवाना पड़ा है, काफ़ी पैसा खर्च हुआ, आप लोग समझ रहे होंगे। तो वन नाइन नाइन बहुत कम चार्ज रखा गया है। अगर आप इस एससीईआरटी को अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप एग्जाम अपना क्रैक कर लेंगे और अभी आपके पास टाइम है, आराम से आप यहां पर पढ़ सकते हैं। bpsc यही पूछेगा क्योंकि एससीईआरटी आपके सिलेबस में दिया गया है। ऐसा कि थोड़ी देर पहले ही आज सीएम नीतीश जी की तरफ से जो यहाँ पर स्वतंत्रता दिवस पर संबोधन दिया जा रहा था, उसमें इन्होंने साफ साफ परीक्षा को लेकर के कहा है कि परीक्षा इस महीने के अंत तक, मतलब चौबीस से सत्ताईस के बीच में यहाँ पर होगी, ऐसा इन्होंने साफ कहा हुआ है। और अब इसमें कोई बदलाव अभी तक जो है नज़र यहाँ पर नहीं आ रहे हैं, लेकिन अभी हाल ही में थोड़ी देर पहले ही जस्ट अभी अभी इंफॉर्मेशन आई हुई है, मीडिया के माध्यम से बताया जा रहा है शिक्षा विभाग में कल होगी bpsc tre की बैठक और इसमें विचार विमर्श यहाँ पर किया जाएगा कि परीक्षा आपकी कंडक्ट कराई जाए या फिर अभी कुछ दिन के लिए जो प्राइमरी वाला एग्जाम है उसे यहाँ पर होल्ड कर दिया जाए। देखिए टीजीटी और पीजीटी का एग्जाम तो आपका बिल्कुल नहीं टलेगा, उसका तो एग्जाम हो ही जाएगा, लेकिन अभी इस पर संशय बना हुआ है जो कि कल यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा। मामला क्या है यहाँ पर आप सभी को पता है, सुप्रीम कोर्ट से जब से बीएड बाहर किया गया है तब से जो है केंद्र सरकार भी चुप है।
एन सी टी ई भी चुप है और साथ ही साथ यहाँ पर bpsc अपना काम कर रही है, वो तो एग्जाम अपना करवाएगी क्योंकि वो है एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली एक संस्था। जब तक उसको डायरेक्शन नहीं मिलता है बिहार सरकार से या फिर एन सी टी ई से, तब तक वो किसी को न बाहर करेगी, वो अपना एग्जाम तय समय से चौबीस से सत्ताईस के बीच यहाँ पर कराएगी। इसी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट की अवहेलना ना हो, कल यहाँ पर मीटिंग है और यहाँ पर देखिए सब कुछ क्लियर हो चुका है कि बीएड वाले पूरी तरीके से प्राइमरी से बाहर है और उनका जो सीटेट वाला सर्टिफिकेट है लास्ट ईयर वाला, वो भी यहाँ पर इनवैलिड कर दिया गया है, एस एल पी के अंतर्गत यहाँ पर था। अब देखिए ये मुद्दा ऐसा सेंसिटिव हो चुका है, कोई भी सरकार अपने ऊपर लेना नहीं चाह रही है। देखिए केंद्र सरकार डायरेक्ट इसलिए नहीं बोल पा रही है क्योंकि मामला क्या है कि दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव है और मामला बहुत संवेदनशील यहाँ पर चल रहा है। अब यहाँ पर बिहार सरकार इसलिए नहीं कहना चाह रही है क्योंकि आप सभी को पता है कि बिहार में दो हज़ार पच्चीस में विधानसभा चुनाव है, इसी को देखते हुए इतनी बड़ी भर्ती यहाँ पर लाई गई थी। अब मामला क्या है, जब तक एन सी टी ई नहीं कुछ कहेगा तब तक केंद्र सरकार भी चुप रहेगी और यहाँ के जो बिहार सरकार है वो भी यहाँ पर चुप रहेगी, अपने ऊपर कोई भी जो है आरोप नहीं लेगी कि हम बीएड को डायरेक्ट बाहर कर रहे हैं। इसी वजह से बिहार सरकार की तरफ से कल यहाँ पर बैठक रखी गई है। अब जो भी सारी चीजें होंगी वो आपको बताई जाएंगी। देखिए उम्मीद अभी तक मुझे यही लग रही है फिफ्टी परसेंट आपका एग्जाम हो सकता है और फिफ्टी परसेंट आपका एग्जाम यहाँ पर कैंसिल भी हो सकता है। अगर कैंसिल एग्जाम होता है तो बीएड वालों के लिए थोड़ी सी राहत भरी खबर आ सकती है। और यहाँ पर सरकार करना क्या चाह रही है कि बीएड वालों का एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट कराना चाह रही है। तो ऐसे में अगर एग्जाम कंडक्ट कराएगी तो यहाँ पर अभी कोर्ट आप कंडक्ट हो जाएगा। आप सभी को पता है कि सुप्रीम कोर्ट के अवहेलना हो जाएगी, जब बाहर है उस गजट के हिसाब से तो एग्जाम यहाँ पर नहीं हो सकता, एक जैसा जिस तरीके से सारी चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं। तो सब कुछ गोल गोल घुमाया जा रहा है, जो बीएड के अभ्यर्थी हैं उनको और डीएलएड के अभ्यर्थियों को उनको। लेकिन चीज़ें यहाँ पर कल स्पष्ट आपकी हो सकती है, इस वजह से कल यहाँ पर मीटिंग रखी गई है। जैसे ही मीटिंग से कोई अपडेट निकल के आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। इसमें दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो बीएड आपका बाहर होगा या फिर बीएड जिस तरीके से अंदर चल रहा है उसी तरीके से आपका अंदर चलता रहेगा और एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। लेकिन अगर एग्जाम होता भी है तो मेरे हिसाब से कोई मतलब यहाँ पर नहीं रहेगा। एन सी टी ई का जो एक स्टैंड है वो यहाँ पर क्लियर हो जाता तब एग्जाम होता, ज़्यादा ही बेहतर होता। मान लीजिए बीएड वालों का आप एग्जाम करवा लें तो क्या गारंटी है आप लिखित में या तो दे दें कि हाँ फिर हम भर्ती प्रक्रिया से वंचित नहीं करेंगे, बाद में आप बता दें कि नहीं बीएड वाले बाहर हैं, सुप्रीम कोर्ट से डिसीजन आया है। तो जब डिसीजन आ चुका है अगर आपको बाहर करना तो अभी कर दीजिए। अगर एग्जाम फिर आप कंडक्ट करवाएं तो दो चार हज़ार रुपये पाँच हज़ार रुपये जो फूक करके अभ्यर्थी बिहार पेपर देने जाएँ, कम से कम जो है फिर वो आगे भर्ती प्रक्रिया से वंचित ना हो, कोई ऐसा तोड़ निकाल करके आप उनको सम्मिलित जरूर करें। हालांकि कोई तोड़ निकाल पाना बड़ा ही मुश्किल है।
उसके लिए पूरी तरीके से एन सी टी ई को यहाँ पर भंग करना पड़ेगा। तो जब केंद्र सरकार एन सी टी ई को भंग करेगी तभी जो है एक अध्यादेश ला करके इसके बाद ही बीएड को अंदर यहाँ पर कर सकती है। और एन सी टी ई को भंग करना भी आसान नहीं है, उसके लिए सभी जो राज्य सरकार है उनसे भी परामर्श लेना होगा लिखित रूप में, तब जा करके यहाँ पर चीज़ें बन पाएंगी। तो परीक्षा रद्द होने के समय कल मीटिंग हो सकती है, फिफ्टी परसेंट पूरा चांस है कि परीक्षा आपकी रद्द भी की जा सकती है, या तो परीक्षा आपकी कंडक्ट कराई जाएगी। अगर कंडक्ट कराई जाती है तो देखना दिलचस्प होगा बीएड वालों के लिए क्या कुछ सरकार इंस्ट्रक्शन देती है। सब कुछ बताया जाएगा कल के वीडियो में। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही था। अभी आप ऑफर चल रहा रात बारह बजे तक डबल नाइन में S C E R T e books जो है वो तेईस यहाँ पर आप खरीद सकते हैं। पी डी एफ फॉर्मेट में है, दो सौ पेज की हैं, आप आठ घंटे के अंदर पढ़ सकते हैं। bpsc वहीं से सारे क्वेश्चन पूछेगा, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि bpsc ने एस सी ई आर टी को सिलेबस में रखा हुआ है। फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।